तो आज हम लोग देखेंगे question answer chapter 2 plants और इस वीडियो में हम लोग करेंगे fill in the blanks, true false, mcq, short answer type questions and long answer type questions को और इसके पहले के जो वीडियोज हैं उसका लिंक आपको मिल जागा description box में वहाँ से आप check out कर सकते हैं तो आएए हमारे पास पहला question आता है fill in the blanks और यहाँ पर first question कहा गया है is the underground part of a plant plant का कौन सा part है जो underground रहता है वो हमारा answer होगा root तो हम लोग क्या लिखेंगे root root is the underground part of a plant और second question हम लोगों से कहा गया है roots absorb this and this for the plant तो plants के लिए root क्या absorb करते हैं तो हम लोग जानते है water and minerals तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे waters and minerals यह दो चीज एब्जॉर्ब करता है roots किसके लिए plants के लिए और अगला है name and people have roots तो इसके जो roots होते हैं वो tap root कहलाते हैं दो तरह के roots होते हैं हम लोग द्यानते हैं एक होता है tap root एक होता है fibrous root तो name and people tree के category में आते हैं और इसलिए इसके जो roots होते हैं वो कैसे होते हैं tap root होते हैं अगला हमारे पास है are edible roots तो कौन से roots हैं जो इडिवल रूट्स हैं तो आप बताएं वह इसे कौन से रूट हैं जिसकों लोग खा सकते हैं तो बहुत ही सिंपल है यहां हम लोग लिखेंगे केरोट एंड रेडिस आप कुछ और भी लिख सकते हैं इस पर बहुत सरे एकजांपल आपके मिल जाएंगे आप यहां पर बीट रूट भी लिख सकते हैं उसको भी लोग खाते हैं ठीक है तो इस तरह से अनसर आपका कुछ और भी हो सकता है आगे हमारे पास फिप्त नमर है म प्लांट जो होता है उसका रूट कैसा होता है तो उसका एरियल रूट होता है तो यहां पर लिखेंगे एरियल रूट ओके तो यहां पर complete होगा फिर अंदब लेंक्स अब हम लोग चलते हैं यह हमारे पास है true false तो यहां पर first question है carrot and beetroot store food in them yes यह statement true हो जाएगा यह जो carrot होते हैं और यह beetroot जो होते हैं वो क्या करते ना food store करके रखते हैं plants के लिए और दूसरा है beans and rose have fibrous roots क्या beans और rose का जो root होता है वो fibrous होता है नहीं यह tap root होता है तो यहां पर हम लोग लेखेंगे false ओके और अगला जो question है यहां पर कहा गया है all roots are edible जितने भी roots होते हैं क्या सभी को हम लोग खाते हैं नहीं यह false होगा सारे roots को हम लोग नहीं खाते हैं और अगला है roots do not get sufficient oxygen in marsy areas yes this one is true तो आप यहां पर true not कर लेगी तो यह हमने true false कर लिया अब आईए हम लोग करते हैं mcq और यह देखें first question है the root of this plant stores food यह कुन सा plant है जिसका root food store करता है तो हम लोग जानते हैं इस पर correct answer होगा carrot तो हम लोग carrot को tick कर लेते हैं और अगला जो है this plant has a tap root यहां पर कुन सा plant है जिसका root होता है tap root होता है तो देखिए बनाना नहीं होगा गरास नहीं होगा wheat नहीं होगा तो यहां पर क्या होगा rose rose is the correct answer और अगला है these plants have breathing roots तो कुन से plants जिसका breathing root होता है तो हम लोग जानते हैं न ये mangrove plant का breathing root होता है तो हम लोग इसको tick कर लेते हैं चलिए अब हम लोग देखेंगे short answer tap questions को और यहाँ पे पहला question यह रखिए हमारे पास कितने question है total three questions है एकर करके सारे questions का answer हम लोग कर लेंगे और ये first question है देखिए कहता है name the two different types of roots तो यहाँ पे हम लोगों को two types के जो roots होते हैं उसके name बताने हैं तो हम लोग जानते हैं ये होता है tap root and fibrous root तो आप tap root और fibrous root दो यहाँ पे answer कर लेंगे और second question हमारा है give two examples of plants having fibrous roots वैसे दो plants के example देने हैं जिसका root कैसा होता है fibrous root होता है तो आइए हम यहाँ पे example में लिखेंगे banana and grasses आप कुछ और भी example लिख सकते हैं जैसे paddy plant हो गया wheat plant हो गया उसके भी जो roots होते हैं वो कैसे होते fibrous होते हैं या आप यह कहिए कि जितने भी cereals होते हैं उसका भी root कैसा होता है fibrous nature के यह होता है तो यह हो गया आईए हम लोग third question का answer कर लेते हैं और यह question हमारे पास है कहता है why do aerial roots need to come out from the soil ओके यह जो aerial root है यह soil से बाहर क्यों आते हैं ऐसा क्या जूरत है तो हम लोग answer करेंगे aerial roots need to come out of the soil to get sufficient oxygen in the marsy areas यह जो marsy areas होते हैं वहाँ पे जो plants grow करते हैं उसको sufficient मात्रा में oxygen नहीं मिल पाता है इसलिए aerial roots वहाँ पे बाहर आते हैं और वो oxygen प्राप्त कर लेते हैं तो यहाँ पे हम लोग समझ गे कि aerial roots जो होते हैं वह बाहर इसलिए आते हैं soil से ताकि उसको उचित मात्रा में oxygen मिल सके ओके तो यह हो गया question number third और आईए हम चलते हैं long answer tap questions की और और यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास four questions है तो यह करक करके सारे questions का हम लोग answer कर लेंगे और first question हमारे पास है लेना है तो आई हम लोग सेफ ड्रो करेंगे तो सेफ हम select किये हैं जो book में अपना है और उसी तरह का यहाँ पे हम लोग को डियाग्राम ड्रो कर लेना है यह देखिए tap route दिखाया गया है और इधर हमको दिखाया गया फाइबरास रूट में बहुत सारे रूट निकल रहे होते हैं कहां से बेस यह जो अस्टे में इसके बेस से बहुत सारे रूट निकलते हैं तो यह अपना एक नेटवर्क सा बन जाता है जाल टाइप का और यह difference है दो यह ही difference हमको question no.2 में बोला गया है देखिए question no.2 कहता है हम लोगों से इन वाट वेज इस दा टैप रूट डिफरेंट फ्रॉम दा फाइबरास रूट यह जो फाइबरास रूट है और टैप रूट है वो एक दूसरे से किस तरह से डिफरेंट है तो अभी हमने देख लिया है अब यहाँ पर हम लोग not कर लेते हैं हम लोग क्या not करेंगे टैप रूट के बारे में लिखेंगे टैप रूट is a single long root with thin roots arising from it जो टैप रूट होता है उसमें एक single long root होता है और उससे बहुत सारे पतले पतले roots निकल रहे होते हैं यह हमने देख लिया है भी डैग्राम में यह हमने not कर लिया अब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कुन-कुन से plants जिसमें से tap root पाया जाते हैं तो यह भी simple है यह beans हो गया रोज लेडी finger यह सारे कुछ ऐसे plants हैं जिसमें से tap root पाया जाते हैं अब आईए हम यहाँ पर दूसरा जो है fibrous root उसके बारे में not करते हैं तो fibrous root के बारे में लिखेंगे fibrous roots are those in which many roots arise from the base of the stem यह जो stem होता है उसके base से बहुत सारे पतले पतले roots निकलते हैं और चारों तरफ फैल जाते हैं network की तरह और उसको हम लोग क्या कहते हैं fibrous root कहते हैं तो fibrous root बहुत अंदर तक नहीं जाता है आप ध्यान रखतेगा और कौन-कौन से प्लांट जिसमें fibrous root पाया जाएंगे तो cereal सो गये grasses हो गये बनाना हो गये यह सब कुछ ऐसे प्लांट से जिसमें fibrous root पाया जाते हैं तो हमने यहाँ पर difference कर लिया है और डागराम भी देख लिया अब हम चलेंगे question नमर थर्ड की और और यहाँ पर कहा गया state the two main functions of roots यह roots होते हैं इसके दो main function हमको यहाँ पर note करने हैं तो हम लोग यहाँ पर note करेंगे फ़र्स्ट हम लोग लेखेंगे two main two functions of the roots are तो इसमें पहला function हम लिखेंगे it helps the plant to absorb water and minerals from the soil जो plants है न उसको help करते हैं water और mineral को absorb करने में from soil से यह इसका पहला function हो गया root का जो की main function हो गया और दूसरा function हम यहाँ पर लिखेंगे it holds the plant upright in the soil soil में plant को सीधे खड़े रहने में help करता है मिट्टी को जकड़े हुए रहता है roots जिससे न प्लांट सीधे खड़े रहा पाते हैं तो यह यहाँ पर दो functions होगे किसके roots के जिसको हमने यहाँ पर note कर लिया चलिए अब लोग लास्ट question देखेंगे और यह हमारे पास है कहता है in what way are the roots of बन्यान tree and mage a special यह जो बन्यान tree है और जो mage है इसका root किस तरह से special होता है तो पहले हम लोग यहाँ पर लिखेंगे बन्यान tree के बारे में और जो second paragraph है इसमें लोग लिखेंगे mage plant के बारे में तो हम लोग क्या note करेंगे हम लोग यहाँ पर note कर लेते हैं in बन्यान tree the branches get extra support with the help of a special roots that grow downwards from the branches जो बन्यान tree होते हैं उसके branches से downward नीचे की और roots ग्रो करते हैं और जब वो नीचे आते हैं तो क्या होता है ना वो जमीन से लग जाते हैं और जो branches हैं उसको extra support परदान करते हैं इस तरह से यह help करता है तो अभी हम लोग ना यहाँ पर note कर लेते हैं second paragraph में mage plant को लेकर के mage plant के जो roots होते हैं वो कैसे special होते हैं हम लोग लिखेंगे the roots arising from the base of the mage plant help them to keep erect because mage have thin and long roots which require extra support यह जो mage plant होते हैं उसके जो stem होते हैं वो बहुत पतले होते हैं थीन होते हैं और लंबे होते हैं इसलिए उसको सहारा की जरूरत होती है तो उसको support चाहिए होता है तो support कैसे मिलेगा तो mage plant जो होता है उसके base से roots grow करते हैं roots निकलते होएं और यह roots निकलते हैं वो roots help करते हैं mage plant को सीधे खड़े रने में keep erect okay उसको सीधे खड़े रने में help करते हैं तो इस तरह से यह joh mage तो आप प्टम्हें स्थम्हें निक्राफ रॉटक्त व्यापक्षथ। क्यारे ग्याक्ति विए जिए पुछ धिए च्टर स्वीड़ीग टर्स अजिए वस्तुम्हें इन प्टिकते टेट कईट डिए सब्सक्राइब ट्रवाटेज है दॉट अप्क्राफन लिए अट्राफ झाल झाल